नमस्ते बच्चों, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे इस YouTube channel A M S संपूर्ण ज्ञान पे। और आज फिर से हम आप लोगों के बीच लेके आए हैं एक बहुत ही प्यारा सा इंग्लिश रीडिंग है। ये वीडियो है, ये छोटा सा वीडियो है। इसके हर एक सेंटेंसेस के मतलब को आप देखेंगे और ये जो भी मतलब है ये आम बोलचाल में आप इस्तेमाल करने वाले हैं। अगर आप इसको एक दो चार बार सुनेंगे तो कुछ न कुछ सेंटेंसेस आप यूज करने लगेंगे। देखिए क्या है, इट्स ऑब्वियस। इट्स ऑब्वियस मतलब ये एक कॉन्ट्रैक्शन है, ये इट इज़ का कॉन्ट्रैक्शन है, लेकिन जब आप इसको पढ़ेंगे तो आप इसको पढ़ेंगे इट्स, ये इट इज़ नहीं पढ़ेंगे। तो ये क्या है कि यह है, क्या चीज़ है, ऑब्वियस मतलब जाहिर सी बात, दैट मतलब कि, मतलब जब हम लोग बोलते हैं ना कि इसका मतलब अगर आप सिर्फ जाहिर सी बात है इतना भी समझते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इस इट का जो यह है इसको नहीं भी बोलते हैं तो भी कोई दिक्कत नहीं है। मतलब इट्स ऑब्वियस मतलब जाहिर सी बात है, मतलब सबको पता है, सभी जानते हैं, इस तरह के भाव का ये सेंटेंस है। दैट मतलब कि यू गेट बोर्ड मतलब तुम, गेट का मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पे, हो जाते हो, बोर्ड मतलब बोर। ये बोर क्या हो गया, आप किसी एक मूवी को देख के या फिर ये जो वीडियो आप देख रहे हैं इसको हम बार बार एक ही वीडियो को लगाएं तो आप इसको कितना देखेंगे, नहीं देखेंगे, बोर हो जाएंगे, छोड़ देंगे। तो वही कह रहा है बोर बाय लिसनिंग मतलब क्या हो जाएगा, सुनते हुए। क्या सुनते हुए, द सेम जोक मतलब एक ही जोक मतलब क्या हो गया, मजाक, एक ही मजाक, अगेन एंड अगेन मतलब दोबारा और दोबारा। यू डोंट फील लाफ्टर, ये सेंटेंस अगर इस डोंट को, इस कॉन्ट्रैक्शन को थोड़ा सा हटा लेते हैं तो आपको समझ में आएगा कि यू फील लाफ्टर मतलब तुम महसूस करते हो हंसी। ये इस सेंस का आपको इस तरह से मीनिंग लग रहा होगा, लेकिन इसका और भी मीनिंग हो पा रहा है कि यू फील लाफ्टर मतलब तुमको हंसी आती है, ठीक है। जब इसके आगे का ये इसके पीछे के सेंटेंसेस पर गौर करेंगे तो आपको अपने आप से इसका भाव निकालना है कि तुमको हंसी नहीं आती है, मतलब तुम को हंसी, ओ सॉरी यहाँ पे नहीं होगा, नहीं, और फील का मतलब हो गया आता, और लाफ्टर का मतलब हो गया हंसी। मतलब क्या हो गया कि तुमको हंसी नहीं आता है, ये नहीं है, साथ में है, ठीक है। तो क्या हो गया भाई, एक ही जोक को बार बार सुनने से आपको हंसी नहीं आती है। सिमिलरली मतलब ठीक उसी तरह, जैसे इस वीडियो को देखते देखते आप थक गए हैं, दूसरा वीडियो ही आपको नहीं मिल रहा है, तो ठीक उसी तरह <coughs> सॉरी, ठीक उसी तरह, ठीक उसी तरह क्या है, कोमा लगा हुआ है। Crying over the same problem repeatedly is not the solution. Crying मतलब रोना, चिल्लाना, कराहना, ओवर द सेम प्रॉब्लम मतलब एक ही समस्या पर। तो क्या हो जाएगा, क्राइंग का मतलब हो गया रोना, ओवर का मतलब पर, और सेम का मतलब हो गया एक ही, प्रॉब्लम का मतलब हो गया समस्या। रिपीटेडली मतलब लगातार, मतलब बार बार एक ही समस्या पर रोना उस तरह भी अच्छा नहीं है जिस तरह की एक ही जोक को सुन सुन के आप थक जाते हैं, उसी तरह एक ही प्रॉब्लम पे बार बार रोने से, चिल्लाने से आप उसका समाधान नहीं कर पाते हैं। इज़ नॉट द सॉल्यूशन मतलब है नहीं, क्या है, समाधान, मतलब उसका समाधान नहीं है कि मार हम रो रहे हैं, चिल्ला रहे हैं एक ही चीज़ पे। ठीक है, जब जो घटना हो गई उसके लिए रो लिए, अब हमको उसके सॉल्यूशन के लिए सोचना है। अब कह रहा है डोंट वेस्ट योर टाइम, ये एक इम्पेरेटिव का सेंटेंस है, मतलब अपना समय बर्बाद मत करो। ये डोंट का मतलब हो गया मत करो, ठीक है, या नहीं करो, आप अगर समझना चाहें तो नहीं करो या मत करो, चीज़ तो एक ही है। वेस्ट मतलब क्या हो गया, बर्बाद, योर टाइम मतलब अपना समय, एंड मतलब और, एनर्जी का मतलब हो गया ताकत। क्या चीज़ में, by listening every one about your problem. By listening मतलब सॉरी, सुनाने में, एवरीवन मतलब प्रत्येक को, क्या चीज़, अबाउट का मतलब के बारे में, किसके बारे में, योर प्रॉब्लम मतलब अपनी समस्या के बारे में दूसरों को सुनाने में क्या है, अपना टाइम बर्बाद मत करो। ओनली शेयर मतलब क्या हो रहा है, ओनली मतलब सिर्फ, क्या हो जाएगा, साझा करो। इंपेरेटिव का सेंटेंस है, विथ मतलब के साथ, किसके साथ, अपने नज़दीकी दोस्तों, और ट्राई मतलब कोशिश करो। लुक फॉर मतलब <coughs> लुक फॉर का मतलब होता है देखभाल करना, मतलब यहाँ पे हो जाएगा कि हल करो, हल करो। सॉल्यूशन मतलब समाधान। योर सेल्फ मतलब खुद, खुद से ही उसका समाधान करो, ना कि तुम दूसरे को बताओ और चिल्लाओ, कोई फ़ायदा नहीं होना है। तो ये एक छोटा सा प्यारा सा वीडियो था। मुझे उम्मीद है कि आप अगर देखते हुए इसको यहाँ तक आ गए हों, चैनल पे पहली बार होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। वीडियो क्लास अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करेंगे। साउंड में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो सकता है क्योंकि आज मुझे कोल्ड हो गया है, कफ हो गया है, <coughs> सर्दी हो गया है। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में।